हेलो दोस्तों, आज का ये जो वीडियो है इसमें हम john dryden की पोएम alexanders feast या फिर the power of music को डिस्कस करेंगे। अब इसे alexanders feast इसलिए नाम दिया गया है क्योंकि इस पोएम में जो है अलेक्जेंडर जब उसने पर्शिया को जीत लिया है, इस वक्त वो बहुत खुश है और उसने एक पार्टी रखी हुई है। तो उस पूरे फीस्ट का सेलिब्रेशन का जो है एक्सप्लेनेशन कि वहाँ क्या-क्या हो रहा था, सब कुछ उन्होंने बताया हुआ है पोएट ने हमें, और वहाँ क्या-क्या हुआ उस पार्टी में ये वो बता रहे हैं। और दूसरा नाम इसीलिए है the power of music क्योंकि जो पूरी पोएम है इसमें जो है john dryden ने, जो कि टिमोथियस है, जो कि एक बहुत ही फेमस म्यूजिशियन थे उनके टाइम के, वो अलेक्जेंडर की इस पार्टी में यहाँ आए हुए हैं और उन्होंने यहाँ पे अलेक्जेंडर को खुश करने के लिए गाने बजाए, अलग-अलग तरीके की मेलोडीज़ और ट्यून्स उन्होंने यहाँ दी हैं। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि टिमोथियस और अलेक्जेंडर कभी भी सेम टाइमलाइन में ज़िंदा नहीं थे, उन दोनों का टाइमलाइन अलग-अलग था। लेकिन यहाँ पे जो john dryden है उन्होंने इस पोएम को और ब्यूटीफुल बनाने के लिए और अच्छा बनाने के लिए ऐसे हमें दिखाया है कि टिमोथियस जो है वो भी अलेक्जेंडर के साथ में है और उनके सेलिब्रेशन का एक हिस्सा है। अब ये जो पोएम है ये लिखी गई थी 1697 में, जो है ये डेडिकेटेड थी, अ, सेंट सिसिलिया को। तो इसके पीछे, अ, स्टोरी, स्टोरी नहीं, इसका रीज़न ये है कि जो लंदन म्यूज़िकल सोसाइटी सेलिब्रेशन था सेंट सिसिलिया डे का, जो कि हर साल 22 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता था, ये डेडिकेटेड था सेंट सिसिलिया को, जो कि सेंट ऑफ म्यूज़िक थे। ये पेट्रन सेंट थे म्यूज़िक के। तो उनके ऑनर में जो सोसाइटी थी उन्होंने john dryden को कहा था कि आप इनके ऑनर में एक गाना, एक पोएम लिखिए। तो he came up with Alexander's feast और the power of music. अब जो पावर ऑफ म्यूज़िक है, म्यूज़िक की जो शक्ति है, जो ताकत है, ये हम लोग सब जानते हैं, हमारी डेली लाइफ में भी हम एक्सपीरियंस कर सकते हैं। अगर आपका मूड ख़राब है और आप एक अच्छा गाना सुन ले तो आपका मूड अच्छा हो जाएगा, and vice versa as well. और बहुत बार आपने मूवीज़ में भी देखा है कि उन लोगों को जब कोई सीन अगर हमें समझाना है तो वो बैकग्राउंड म्यूज़िक जो है it affects us a lot. तो म्यूज़िक का इंपॉर्टेंस तो कोई भी यहाँ डिनाई नहीं कर सकता। अब, अ, इस पोएम को शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि ये पोएम जो है 7 स्टैंजाज में डिवाइडेड है, 180 लाइन की ये पोएम है। अब जो टिमोथियस इस पोएम में वो क्या करते हैं कि हर एक स्टैंजा जो है वो एक तरीके के इमोशन को डिपिक्ट करेगा। जैसे कि हम जानते हैं Hindi में भी आपने अगर पढ़ा होगा, जैसे श्रृंगार रस होता है, हास्य रस होता है, रौद्र रस होता है, अलग-अलग तरीके के रस होते हैं, 7 जो रस होते हैं, वही जो सेवन, अम, जो 7 रस है वो हमें इस पोएम में देखने के लिए मिलेंगे। तो मैं आपको लाइन बाय लाइन बताती हूँ। सबसे पहला जो स्टैंजा है वो है वेलर, यानी कि करेज दिखाते हैं युद्ध के वक्त जो हम अपना, अपने आप को ब्रेव दिखाते हैं, उसके बारे में जो है पहला स्टैंजा। दूसरा है जो स्टैंजा वो है ह्यूमन और हीरोइक टू डिवाइन, यानी कि जो इस स्टैंजा में जो पोएट है उन्होंने बताया है कि अलेक्जेंडर जो है ये इंसान नहीं है, ये भगवान है, क्योंकि उनकी माँ ने भी ऐसा क्लेम किया है कि ये उनके पति का बच्चा नहीं है, भगवान खुद जो थे वो धरती पे आए थे और उन्होंने जो अलेक्जेंडर को जन्म देने में उनकी मदद की थी।
जो तीसरा हमारा स्टैंजा है वो डेडिकेटेड है ड्रिंकिंग प्लेजर एंड फेस्टिविटी, यानी खुशी का जो माहौल होता है उसके ऊपर उन्होंने ये स्टैंजा बेस किया है। और चौथा जो स्टैंजा है वो है रिडिकुलस फॉली ऑफ वैनिटी, कि जो हम दिखावे में हम सब इन चीज़ों में पड़े रहते हैं उसके बारे में उन्होंने बताया हुआ है। जो पांचवा स्टैंजा है वो है ट्रैजिक एंड पथेटिक, जो दुख के बारे में है। और छठवां जो स्टैंजा है वो है furious of revenge operating souls of the hero, जो गुस्सा है उसके बारे में। और लास्ट में जो है सेवन स्टैंजा, उसमें सेंट सिसिलिया जो है वो खुद आ जाते हैं, खुद प्रकट होते हैं और हमें आगे जो है पोएम में लेके जाते हैं। अब ये जो पोएम है ये एक ओड है। ओड का मतलब क्या होता है? तो जैसे कि हमारी Ignou के बुक्स में दिया हुआ है, the ode is a type of lyric, serious, dignified and frequently in the form of an address. किसी को हम एड्रेस करते हुए एक डिग्निफाइड पोएम जो लिखते हैं जो कि लिरिकल स्ट्रक्चर में होती है उसे हम ओड कहते हैं। अब जो ओड है ये दो तरीके की होती है, एक रेगुलर ओड और एक इर्रेगुलर ओड। तो वो या तो पर्सनल इंस्पिरेशन वाली ओड हो सकती है या फिर इम्पर्सनल। जैसे कि ALEXANDER'S FEAST जो है ये एक इम्पर्सनल रेगुलर ओड है, और ये रेगुलर इसलिए क्योंकि ये एक सेम स्टैंजा पैटर्न को फॉलो करती है। और जो इर्रेगुलर ओड होती है उनमें अलग-अलग रिदम, अलग-अलग राइम और अलग-अलग स्टैंजा पैटर्न होते हैं। अब हम लोग जो है ये पोएम पढ़ना शुरू करेंगे। मैं आपको वापस याद दिला दूं कि एज़ यूजुअल मैंने जो पोएम की लिंक है वो मैंने यहाँ डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है, आप चाहे तो वहाँ से पोएम को रेफर कर सकते हैं। अदरवाइज़ इस पेज पे भी, लाइक इस वीडियो में भी आपको पोएम देखने के लिए मिल रही है। तो सबसे पहला जो हमारा स्टैंजा हम शुरू करते हैं। It was at the royal feast for Persia won by Philip's warlike son, aloft in awful state the godlike hero sat. तो अब ये जो है अब बता रहे हैं, वो हमें डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं कि असल में वहाँ हो क्या रहा था, किस सेटिंग में जो है ये पोएम लिखी गई है। तो रॉयल फीस्ट चल रहा है, बहुत ही रॉयल राजा का जो फीस्ट होता है वो चल रहा है क्योंकि जो अलेक्जेंडर है उसने जो है पर्शिया को जीत लिया है। अब यहाँ पे जो है फिलिप्स वॉर लाइक सन, क्योंकि जो अलेक्जेंडर की मम्मी थी ओलंपिया, उनका ये कहना था कि जो अलेक्जेंडर है वो उनके असली पति फिलिप्स का बच्चा नहीं है। इनफैक्ट उनका जो ये बेटा है अलेक्जेंडर, ये गॉड ज़ीयस जो है, ज़ीयस करके एक भगवान थे उनके, उनका ये बच्चा है। और इसीलिए ये जो बच्चा है या जो अलेक्जेंडर है इसको हमें भगवान की तरह पूजना चाहिए क्योंकि ये इंसान का बच्चा नहीं है, भगवान का बच्चा है। Aloft in awful state a god like hero sat, यानी कि अब वो आराम से बैठा हुआ है भगवान की तरह जो हीरो है एक, यानी कि ये इंसान नहीं है। किसी को इतना ऊपर चढ़ा देना कि ये इंसान नहीं है, ये भगवान है, वैसी रिस्पेक्ट इसको देनी चाहिए। Aloft in awful state the god like hero sat. Aloft का मतलब होता है जो सर उठा के हम खड़े रहते हैं, जब हम कोई अच्छा काम करते हैं या कुछ भी अच्छा हम करते हैं तो हम सर ऊंचा ऊंचा करके हम खड़े रहते हैं। अलॉफ्ट वैसी स्टेट में वो बैठा हुआ है। गॉड लाइक हीरो यानी भगवान की तरह जो हीरो है ये वहाँ बैठा हुआ है, उसको उन्होंने इतना ऊपर चढ़ा दिया है कि ये भगवान की तरह से इंसान मत समझिए, आप इसे उस भगवान की तरह पूजिए क्योंकि ये उनका ही बच्चा है। On his imperial throne his valiant peers were placed around. Imperial यानी जो राजा से जुड़ा हुआ है, जो एम्पायर से जुड़ा हुआ है, थ्रोन यानी जो ताज है उसके सर पे, वो लेके वो बैठा हुआ है। His valiant peers were placed around, यानी उसके साथ ही उसके जो करेजियस, जो उसके साथ युद्ध में लड़े हुए जो लोग हैं उसके साथ जो थे, उसके सिपाही, उसकी सेना और उसके जो सैनिक हैं वो सब उसके आसपास उसके साथ बैठे हुए हैं। Their brows with roses with myrtle bound, so should desert in arms be crowned. उनकी जो भौहें हैं, ब्रोज यानी उनकी जो भौहें हैं उसके ऊपर भी पूरे गुलाब और फूल जो है दूसरे मर्टल के फूल हैं वो सब उनके आसपास हैं, यानी उनके सर पे ताज पहनाए गए हैं इन सब फूलों के। The lovely Thais by his side. अब थाइस जो है वो उनकी रानी है, उसका नाम है थाइस, वो बहुत ही सुंदर है और वो उसके साथ में बैठी हुई है। Sat like blooming eastern bride, वो ऐसे बैठी है जैसे कि कोई ईस्टर्न ब्राइड यानी दुल्हन हो। In flower of youth and beauty's pride, उसके ऊपर जो फूल हैं यंग यानी यूथ यानी जवानी के जो फूल हैं वो उसके ऊपर पूरे बिखरे हुए हैं और वो इतनी सुंदर है कि उसे अपनी सुंदरता पे गर्व है। हैप्पी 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 पेयर, यानी ये जो पेयर है ये बहुत ही खुश है, ये हैप्पी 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 है। None but the brave, none but the brave, none but the brave deserves the fair. अब उस वक्त में जो है ये बार बार कहा जाता था कि जो ब्रेव है, जो कि लड़ने के लिए तैयार है, जो किसी से डरता नहीं है, उसे ही सबसे सुंदर बीवी मिलनी चाहिए। तो इसीलिए वो कह रहा है कि अलेक्जेंडर जो है वो बहुत ब्रेव है, बहुत करेजियस है और उसकी जो बीवी है वो बहुत सुंदर है। तो ये एक बहुत ही सही पेयर है, सही कपल है, क्योंकि जो सबसे सुंदर है उसे ही ये मिलना चाहिए। Timotheus placed on high amid the tuneful choir. अब वो क्या कर रहे हैं, अभी तक हम उन्होंने हमें ये जो पार्टी है उसकी सेटिंग बताई थी, अलेक्जेंडर कहाँ बैठा है, उसके दोस्त उसके साथ बैठे हुए हैं। अब जो है नेक्स्ट स्टैंजा से वो टिमोथियस के बारे में बता रहे हैं। अब मैं वापस याद दिला दूँ कि वो उस वक्त सच में प्रेजेंट नहीं था, लेकिन जो पोएम है उसके लिए हमें ऐसा मानना, अज्यूम करना है कि जो पोएट, जो पोएट है वो कह रहा है कि टिमोथियस वहाँ पे है और वो ये पोएम बोल रहा है, वो गाना गा रहा है। तो टिमोथियस जो है, जो म्यूजिशियन, वो भी बहुत ही हाई बैठा हुआ, उसको भी बहुत ही अच्छी एक जगह दी गई है। Amid the tuneful choir, with flying fingers touch the lyre. जो लायर है वो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, जो टिमोथियस है ये उसको बजा रहा है अपनी उंगलियों से। The trembling notes ascend the sky and heavenly joys inspire. Trembling यानी जो शेक होता है, जिसे हम एक वाइब्रेशन आप समझ लीजिए, जो नोट्स हैं म्यूज़िक के जो नोट्स हैं वो ऊपर आसमान में जा रहे हैं और हर, हर तरफ जो है बहुत ही खुशियाँ फैल रही है। हेवनली जॉयज़ यानी ऐसी खुशियाँ जो कि धरती पे हमें मिल ही नहीं सकती, जो सिर्फ स्वर्ग में मिलती हैं, वैसी स्वर्ग जैसी खुशियाँ हमें यहाँ सब तरफ फैल रही हैं। The song began from Jove who left his blissful seat above. और जो सॉन्ग है इसको सुन के जोव जो है, जो वो भी भगवान है ऊपर जो स्वर्ग में बैठते हैं, वो उन्होंने अपनी ब्लिसफुल यानी जो सबसे ज़्यादा खुशियों से भरी, जो सबसे ज़्यादा काम पीसफुल, वो वैसी सीट जो है उन्होंने वो छोड़ दी। वो गाना इतना अच्छा था। Such is the power of mighty love, और ऐसी जो है लव की यही पावर है। A dragon's fury from bellied the god, sublime and radiant spires he rode.
अब सडनली जो है यहाँ पे ड्रैगन्स और इस सब की बातें हो रही है, तो आप घबराइए नहीं। असल में जैसे कि मैंने पहले बताया था कि जो इनकी माँ थी, अलेक्जेंडर की माँ ओलंपिस, उन्होंने कहा था कि ये जो बेटा है ये मेरा फिलिप का, मेरा और फिलिप का बेटा नहीं है, फिलिप उनके जो हस्बैंड थे उनका बेटा नहीं। उनका कहना था कि ये जो है जव जो भगवान थे उनके, उनकी, उनकी देन है ये। तो अब इसीलिए वो कह रहे हैं कि जब जब आए और उन्होंने प्रेग्नेंट करने की कोशिश की ओलंपिया को बच्चा पैदा करने के लिए, तो वो कैसे हुआ? तो उन्होंने बताया कि a dragon's fiery form belied the god, यानी जो जब भगवान है वो ऐसे इंसान या भगवान के रूप में नहीं आए, वो एक ड्रैगन के फॉर्म में आए, जो कि फेरी जो ड्रैगन होता है बहुत, उसके फॉर्म में आए। Sublime on radiant spires he rode, और जो रेडियंट स्पायर्स है उनके ऊपर, रेडियंट चमकते हुए जो स्पायर्स हैं उनके ऊपर वो चल के आए। When he to fair Olympia pressed and while he sought her snowy breast, और फिर वो जो है ओलंपिया के पास गए और उनसे उन्होंने प्यार करने लगे। The round her slender waist he curled and stamped an image of himself, a sovereign of the world. फिर क्या किया कि वो उसकी कमर के पास गए और उन्हें वहाँ से पकड़ा और फिर जो है उन्होंने अपनी ही खुद की एक छवि जो इमेज है वो उन्होंने ओलंपिया को दे दी, a sovereign of the world. Sovereign यानी जो सबको जीत जाएगा, जो दुनिया का जो राजा है, वर्ल्ड का जो राजा है, उन्होंने अपनी ऐसी एक छवि निकाल के जो है ओलंपिया को दे दी। तो यहाँ पे वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो अलेक्जेंडर है वो कोई आम इंसान नहीं है, वो किसी इंसान का बेटा नहीं है, वो भगवान का बेटा, और इसीलिए आप सब जो हैं आप उसको वैसी ही रिस्पेक्ट, वैसी ही इज्जत दीजिए क्योंकि वो भगवान का बच्चा है। The listening crowd admired the lofty sound. अब ये जब जो है ये सुनने वाले जो लोग हैं, जो क्राउड है, जो भीड़ है, उन्हें ये सब सुन के बहुत ही अच्छा लगा, वो उसको एकदम प्यार में पड़ गए इस म्यूज़िक के। A present deity they shouted. Deity यानी जो भगवान होते हैं वो, तो कह रहे कि हमारे सामने भगवान प्रेजेंट है, उन्होंने चिल्लाया। A present deity the vaulted roofs rebound, और जब वो चिल्ला रहे हैं तो जो छतें हैं वहाँ से भी वही आवाज़ गूंज के वापस आ रही है। रिबाउंड यानी वापस आना। With ravished ears the monarch here assumes the god, affects to nod and seems to shake the spheres. अब राविश करना यानी हम किसी भी चीज़ को बहुत एंजॉय करके, जो जैसे कुछ खाना या कुछ सुनना, तो वो अपने कानों से बहुत एंजॉय करते हुए वो सुन रहे हैं। द मोनार्क हियर्स, जो मोनार्क यानी राजा है वो भी सुन रहा है। अज्यूम्स द गॉड, जो भगवान है वो भी मान रहे हैं। अफेक्ट्स टू नॉड यानी नॉड करना, यानी हम जो सर हिलाते हैं ऊपर नीचे करके हाँ करने के लिए नॉड करते हैं, तो वो भगवान जो है वो भी नॉड कर रहे हैं। And seems to shake the spheres, यानी स्फीयर्स यानी जैसे धरती जिस शेप में है, स्फीयर शेप में है, तो ये सब जो आवाज़ें हैं इनको सुन के, इन आवाज़ों से जो धरती है वो भी पूरी शेक हो रही है, हिल रही है, क्योंकि ये लोग इतनी ज़ोर ज़ोर से गा रहे हैं।
अब हम आते हैं नेक्स्ट स्टैंजा पे। The praise of Bacchus when the sweet musician sung, of Bacchus ever fair and ever young. अब बच्चूस जो है वो भगवान है मेरीमेंट के, खुशी के, वो ड्रिंक्स के भगवान हैं। तो ये जो हमारा स्टैंजा है ये खुशी के बारे में ही है, ड्रिंकिंग, प्लेजर एंड फेस्टिविटी, जो थर्ड स्टैंजा उसी पे डेडिकेटेड है। तो वो बच्चूस जो भगवान है उनको बुला रहे हैं। The jolly god in triumph comes, sounds the trumpets beats and drums. अब इसी में जॉली गॉड यानी जो भगवान है, जो खुशी के भगवान हैं, वो आते हैं और वो किसके साथ आ रहे हैं? साउंड ऑफ ट्रम्पेट और ड्रम्स। इन दोनों जो ट्रम्पेट और ड्रम्स, ये दोनों म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इनकी आवाज़ के साथ में वो भगवान जो, जो बच्चूस हैं वो आ रहे हैं। Flushed with purple grace he shows his honest face. उसके चेहरे पे जो है पर्पल ग्रेस, ग्रेस यानी उनके चेहरे पे जो सुंदरता है वो अपनी सच्चाई की सुंदरता अपने चेहरे पे लेके वो इन सब लोगों के सामने आ रहे हैं, उनको अपना चेहरा दिखा रहे हैं। Now give the hot boys breath, he comes he comes. और जो सारे लोग हैं उन्होंने अपनी साँसें रोक ली है क्योंकि वो जो है वो आ रहे हैं। Bacchus ever fair and young, और बच्चूस वो भगवान जो हमेशा की तरह बहुत ही सुंदर और यंग हैं। Drinking joys did first ordain, Bacchus blessings are treasure, drinking in the soldier's pleasure. अब जो है, जो ड्रिंक करने के बाद जो उन्हें खुशियाँ मिलती हैं लोगों को, वो आ चुकी हैं और बच्चूस की जो ब्लेसिंग्स हैं, उनका जो आशीर्वाद है वो एक ट्रेजर यानी ख़जाने की तरह है। Drinking is the soldier's pleasure, कि जो सोल्जर्स हैं, जो लड़ने वाले सैनिक लोग हैं, उन लोगों के लिए ड्रिंकिंग ही एक प्लेजर है। Rich the treasure, sweet the pleasure, sweet is the pleasure after pain. अब वो कह रहे हैं कि जो ट्रेजर, जो ख़जाना है वो बहुत अमीर है और जो प्लेजर है, जो खुशी है वो बहुत मीठी है। और sweet is the pleasure after pain, यानी कि जब हम कुछ चीज़ के लिए बहुत मेहनत करते हैं, बहुत कोशिश करते हैं, अपना सारा जो दम खम हम लगा देते हैं और उसके लिए हमें ऑफकोर्स इन सब चीज़ की कुछ आसान नहीं होता, इसमें हमें पेन होता है। तो ये जो पेन है उसके बाद जो हमें खुशी मिलती है, जो प्लेजर मिलता है, वो और भी ज़्यादा मीठा होता है। अब इसका मतलब यह है कि ये जो सैनिक हैं, ये लोग युद्ध से जाके उन्होंने बहुत लड़ा है, उन्होंने बहुत कुछ वहाँ देखा है जो उनके दोस्तों के साथ हुआ होगा या बहुत चीज़ें वहाँ युद्ध में हुई होंगी। ये सब चीज़ें देखने के बाद अब जब वो फाइनली जीत गए हैं, उन्होंने इतनी मेहनत के बाद जो उन्हें फल मिला है वो फल अब ज़्यादा मीठा और ज़्यादा अच्छा है। दोस्तों ये जो वीडियो है अभी इसमें मैंने पहले तीन स्टैंजास ऑलरेडी डिस्कस किए और पोएम के बारे में भी आपको बता दिया है। ये काफ़ी लंबा हो गया है तो अब मैं इसका सेकंड पार्ट बना रही हूँ जो कि इसका लास्ट पार्ट होगा। उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में यहाँ एडेड है, आप वो देख लेंगे तो आपका ये दोनों वीडियो मिला के जो पोएम आपकी कंप्लीट हो जाएगी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।